दोस्तों 2019 का लोकसभा इलेक्शन, जैसा कि आप सभी को पता ही, उसका पहला चरण आज खत्म हो गया। आज 21 राज्यों की इक्यानवे लोकसभा सीटों पे चुनाव खत्म हो गए, यानी कि वोट पड़ गए। ऐसे में बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहां से ब्रेकिंग खबर आ रही है, उसके ऊपर हम नजर डालेंगे। लेकिन आज जो है 21 राज्यों की इक्यानवे लोकसभा सीटों पर जो है वोटिंग तो ज़रूर हुई है, लेकिन बहुत सारी जगहों पर दोस्तों आज चुनाव आयोग और आचार संहिता की खुलेआम धज्जियां उड़ाई गई हैं। हम उन पे नजर डालेंगे कौन सी ऐसी जगह हैं जहां पे ये आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई गई हैं और किस पार्टी के नेताओं ने ये किया है। तो सबसे पहली जो घटना हुई है वो है दोस्तों हरिद्वार की, यानी कि उत्तराखंड के हरिद्वार की। दोस्तों उत्तराखंड के हरिद्वार में ज्वालापुर क्षेत्र के प्रीतपुर बूथ पर जो है आचार संहिता की खुलेआम धज्जियां उड़ाई गई। यहां पर आपको बताना चाहता हूं जो तो बीजेपी प्रत्याशी रमेश पोखरियाल की फोटो वोट डालने वाली पर्ची पर लगाई गई और बाकायदा पार्टी यानी कि बीजेपी पार्टी का लोगो लगा करके लोगों को पर्चियां बांटी गई और वोट डालने के लिए कहा गया। तो ये समझ लीजिए खुलेआम चुनाव आयोग चुनाव आयोग के साथ साथ आचार संहिता की खुलेआम धज्जियां उड़ाई गई हैं। तो ऐसे में चुनाव आयोग पर सवाल उठना लाजमी है। पहली खबर। अब मैं दूसरी खबर बताता हूं दोस्तों। दूसरी खबर जो है वो है शामली से। शामली में दोस्तों दलित वोटरों को आज वोट डालने से रोका गया। आप लोगों ने न्यूज चैनल पे भी यह खबर देखी होगी। तो आज जो है दलित वोटरों को शामली में वोट डालने नहीं दिया गया और उनका कसूर ये था, वजह आप जब जानेंगे तो हैरान हो जाएंगे। वजह ये थी कि दलित वोटर सिर्फ दलित कास्ट से ताल्लुक रखते हैं, यानी कि वो दलित हैं इसलिए उनको वोट भी डालने नहीं दिया जाएगा भारत में। अब आप समझ लीजिए, हालांकि ये दलितों के साथ अत्याचार बहुत पहले से हो रहा है, तो ऐसे में आज जो है वोटिंग के समय भी उन पे ये अत्याचार किया गया। ऐसे में चुनाव आयोग कहाँ है और प्रशासन कहाँ है, ये आप खुद इसके बारे में पता होगा आप लोगों को, आप जान सकते हैं। ठीक है, अब मैं आपको तीसरी खबर बताता हूँ। तीसरी खबर दोस्तों ये है बिजनौर के की है। दोस्तों बिजनौर बिजनौर में जो है कुछ लोगों ने ईवीएम में गड़बड़ी की शिकायत की। अब बिजनौर में आपको बताना चाहूँगा, बीएसपी प्रत्याशी ने कुछ वोटरों ने उनके जो है जब वोट डालने गए ईवीएम मशीन से, तो ईवीएम मशीन में उन्होंने बटन दबाया बीएसपी वाला, तो वोट चला गया बीजेपी को। तो उस उन्होंने ये कंप्लेंट की और आप लोगों ने न्यूज़ चैनल में वीडियो भी देखे होंगे। हम यहाँ पे हालांकि वीडियो तो नहीं दिखा सकते क्योंकि आप सभी को पता ही है, अगर हम वीडियो दिखाएंगे तो हमारा चैनल खतरे में पड़ जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता ही है कि माहौल कैसा है। आज लोग अगर थोड़ा भी सत्ताधारी पार्टी के खिलाफ हम बोलेंगे तो हमारे पीछे ही पड़ जाएंगे। ठीक है, तो चलिए हम फिर भी बताते हैं आपको कि बिजनौर में ईवीएम में गड़बड़ी की शिकायत आई है। बीएसपी प्रत्याशी ने यह कंप्लेंट की है कि उनके जब वोटर जाकर के हमको वोट डालने गए तो उनकी वोट बीजेपी को चली गई। इसमें कार्रवाई क्या हुई है इसकी पूरी खबर हमारे पास नहीं है, लेकिन ऐसी खबरों से हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन पर चुनाव आयोग पे यानी कि सवाल उठने लाजमी है। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ ब्रेकिंग खबर थी जिसके बारे में आपको हमने बताया है। अब आपकी राय क्या है, मैं आपको राय जानना चाहता हूं। हमको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि ऐसी घटनाओं से आपका ईवीएम के ऊपर अभी भी विश्वास है या फिर इस बार ऐसा लग रहा है अगर यही स्थिति रही तो चुनाव किस पार्टी के हित में जाएगा, ये आप सभी को पता है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब किए बिना ना जाइए। तो चलिए आज के वीडियो में मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।